Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
पबल, पबल का मतलब है पूरा बल, इसको प्रबल भी बोलते हैं, और जो अपने पूरे बल को जीत लेता है, यानी जो मनुष्य नर या नारी अपने अंदर के जितना भी बल है, पूरा का पूरा संपूर्ण बल जिसको जीत लेता है, उसको कहते हैं पबल जीत। और पाली में पबल जीत को शुद्ध रूप से बोला जाता है पब्बजित, यानी पबज्जित होना। भगवान बुद्ध की यूनिवर्सिटी में जो लोग अपने बल को पूरा करने के लिए, प्रबल करने के लिए, पबल करने के लिए आते थे, वो अपना घर बार छोड़ के आते थे। तो घर बार छोड़ने को पबज्जित होना बोला गया कि ये अपने बल को प्रबल करने और जीतने के लिए जा रहे हैं। यानी वहां जाके आपने अपनी सारी बुराइयों को खत्म करना है तो अपने बल से जीतना है। बाद में इसको पवज्जा, पवज्जित और पवज्जन बोलने लगे, यानी जो जन, जो मनुष्य प्रबल बल के साथ वहां जाते थे उनको पवज्जन भी बोलने लगे। दरअसल भगवान बुद्ध, तथागत बुद्ध अपने सभी students का बहुत ध्यान रखते थे। एक बार की बात है, अंधकविंद बिहार के अंदर मगध में भगवान बुद्ध बैठे हुए थे। वहां पर आनंद आए। ये आनंद की कहानी नंबर 11 है। आनंद वहां भगवान बुद्ध को, भंते को, भिक्खु को अभिवादन कर कर एक ओर ठतवा हो गए। ठतवा मतलब खड़े हो गए, खड़े होकर। ठापक माने होता है खड़ा रहने वाला। ये जो ठतवा शब्द है और ठापक शब्द है, इसी शब्द से बहुत सारे शब्द आजकल चलते हैं। आपने ठकराल सुना होगा, ठाकरे सुना होगा, ठाकर सुना होगा, ठाकुर सुना होगा। जो खड़े हुए लोग रहते थे, एक जगह खड़े रहते थे, उनको ठतवा बोलते हैं पाली के अंदर। और उस समय आनंद भी ठतवा थे, यानी खड़े होकर ठापक थे। तो जो लोग खड़े रहते थे, बाद में जो लोग लठ लेके खड़े रहते थे, लठ लेके ठापक होते थे, उनको लठैत बोलने लगे। जो किसी महाजन के साथ, जो किसी पैसे वाले के साथ आकर लठ लेकर खड़े रहते थे।
इस तरह से ठतवा शब्द का बना। तो आनंद उस समय ठतवा थे, ठापक थे। ऐसे ठापक आनंद को देखकर, यानी खड़े हुए आनंद को देखकर भगवान बुद्ध ने 5 नियम जो नए नए पवज्जित, यानी जो लोग अपने बल को पूरा और जीतने के लिए आते थे, जिनको सामनेर बोला करते थे। सामनेर दरअसल जो समण लोग आते हैं उनको सामनेर बोलते हैं। तो जो आते थे उनको कहने लगे कि 5 नियम उनको बताने चाहिए, 5 बातें जो नए नए स्टूडेंट आए हैं उनको बतानी चाहिए। कौन सी 5 बातें हैं? दरअसल ये कहने को 5 बातें हैं, मगर ये 5 पूरे पूरे पद हैं, इनमें बहुत सारी बातें आती हैं। पहली बात उन्होंने कही कि जो नए नए पवज्जित या नए नए स्टूडेंट आए हैं उनको सीलवान होना चाहिए। सीलवान का मतलब तो सभी जानते हैं, 5 सील तो कम से कम, बाकी जो 228 सील उनको बताए गए हैं या जो बताए जा रहे हैं वो उनको पालन करने चाहिए। सील वो होते हैं जो आपको सदाचार के, मॉरलिटी के नियम बताते हैं, जीवन में पाप रहित रहने के नियम और पुण्य के साथ रहने के नियम बताए जाते हैं। एक एक करके हम यहाँ बता भी रहे हैं। उनको पातिमोक्ष के नियम का पालन करना चाहिए। अब ये पातिमोक्ष क्या है? पातिमोक्ष दरअसल भगवान बुद्ध ने जो भिक्षुओं के लिए नियम बनाए हैं, जो सील के अलावा जो नियम हैं उनको पातिमोक्ष बोलते हैं, जिनको लगातार लगातार उनको प्रैक्टिस करनी पड़ती है। एक तरह से ये जितने भिक्षु हैं उनका चार्टर है, उनकी नियमावली है जो उनको लगातार लगातार पूरी करनी पड़ती है। इसमें दंड का भी विधान है कि अगर कोई इन नियमों को, पातिमोक्ष को नहीं मानता तो उसको दंड भी मिलता है। फिर वो कहते हैं कि उपयुक्त स्थान पर विहार करना चाहिए, यानी उपयुक्त स्थान ऐसा स्थान जहां पाप कर्म या पाप की कोई बात ना होती हो, जहां कोई ऐसा कर्म ना हो जो पुण्य को नुकसान पहुंचाता हो, अच्छे कर्म को, अच्छे काम को नुकसान पहुंचाता हो, चाहे मन को, चाहे वचन को, चाहे कर्म को। फिर वो कहते हैं कि जो छोटे छोटे भी जो दोष हैं, जो छोटे छोटे भी पाप कर्म हैं, उनसे भी भय रखना चाहिए, यानी कि उनसे भी डरना चाहिए, वो भी नहीं करने चाहिए, मन में भी नहीं लाने चाहिए। फिर भगवान बुद्ध कहते हैं कि उनको जो सिक्खा दी है, यानी जो सिख हैं, सिक्खा क्योंकि वो सिख होने आए हैं, सारे के सारे सीखने आए हैं, सिक्खा ग्रहण करने आए हैं, सिक्खा को संस्कृत भाषा में शिक्षा बोलते हैं। तो जो वो सिक्खा सीखने आए हैं और जो उनको सिक्खा दी गई है उसका पालन करें, अच्छी तरह से सिख बने।
दूसरे में वो कहते हैं कि उनको संयत इद्दी वाला होकर विचरण करना चाहिए। संयत इद्दी वाला होकर विचरण का मतलब क्या है कि जो उसकी इद्दियां हैं, इद्दियां जो बोलते हैं संस्कृत भाषा में इंद्री को बोलते हैं, क्योंकि इद्दी से इंद्री बना है और इंग्लिश में इसको सेंसेस बोलते हैं। तो जो सेंसेस हैं, हमारे 5 सेंसेस हैं, 5 हमारी इद्दियां हैं जिनसे हम अपने बॉडी के अंदर, अपने हार्डवेयर के अंदर इनपुट्स लेते हैं। एक हमारी आंखें हैं जो विजुअल्स को यानी और जो पिक्चर्स हैं या जो वीडियो हैं, फिल्म हैं, उसको अपनी शरीर के अंदर भेजती हैं। एक हमारे कान हैं जो ऑडियो को भेजते हैं। एक हमारी स्किन है पूरे शरीर की जो टच को भेजती है, छूने को भेजती है, अनुभव को भेजती है। एक हमारी नाक है जो स्मेल को भेजती है कि स्मेल कैसी है। और एक हमारे कान हैं जो आवाज़ को भेजते हैं कि आवाज़ कैसी है और कैसी नहीं है। इसके अलावा एक हमारी जीभ है जो टेस्ट को बताती है कैसा टेस्ट है कैसा नहीं है। यानी एक हमारी जीभ हो गई, टंग हो गई, एक हमारे ईयर्स हो गए, कान हो गए, नोज हो गई, हमारी आईज हो गई और एक हमारी पूरी स्किन हो गई। इसके अलावा जहाँ ये इकट्ठे होते हैं वो मन का जो स्टोरेज है, जो मन है, एक हमारा मन होता है। ये 6 प्रकार की इद्दियाँ यानी इंद्रियां, सेंसेस हमारे होते हैं। तो इनमें हमेशा संयत होकर यानी बैलेंस होकर इनको कहीं आउट ऑफ कंट्रोल ना हो जाए, ये कंट्रोल से बाहर ना हो जाए, ऐसा हमको विचरण करना चाहिए, यानी उनको विचरण करना चाहिए। फिर वो कहते हैं कि उनको सती की रक्षा करते हुए विचरण करना चाहिए। अब ये सती की रक्षा क्या होती है? सती का मतलब है कि वो लगातार ये देखते रहे कि पाप कर्म कैसा हो रहा है, कैसे आ रहा है, मेरे शरीर पे क्या प्रभाव डाल रहा है। समता में रहें और पाप कर्म को अपने शरीर में ना आने दें, हमेशा पुण्य कर्म को आने दें। भगवान बुद्ध उसके बाद कहते हैं कि सती के ज्ञान को जानकर, ज्ञान बनाकर विचरना चाहिए। यानी कि जो समता है, जो हम समता में रहते हैं, अपने शरीर पे किसी बुराई का, किसी अच्छाई का प्रभाव नहीं आने दे देते हैं, उस ज्ञान को जानकर बनाकर विचरण करना चाहिए। फिर कहते हैं सुरक्षित मन के साथ होकर विचरना चाहिए। सुरक्षित का मन का मतलब है कि मन हमारा पूरी तरह से सेफ रहे, मन में कोई भी पाप का विचार ना आए, ऐसा जानकर ऐसा होकर विचरण करना चाहिए। फिर वो कहते हैं कि हमको सुरक्षित चित्त वाला होकर इसका अभ्यास करना चाहिए और इसको पटी स्थापित करना चाहिए, यानी प्रतिस्थापित करना चाहिए। यानी सुरक्षित मन हमारा रहे, उसमें कोई पाप ना आए, उसकी हमें प्रैक्टिस करनी चाहिए और उसको हमें एस्टाब्लिश करना चाहिए, प्रतिस्थापित करना चाहिए।
फिर वो तीसरे में कहते हैं सामनेरों को, जो सामनेर हैं, जो नए प्रव्रजित लोग हैं, उनको मितभाषी होना चाहिए, यानी मीठा बोलने वाला होना चाहिए, संयत वाणी वाला, संयत भाषी होना चाहिए, यानी कि वो बैलेंस में बात करें, संयम से बात करें, अपने आप को कंट्रोल करके बात करें। इसका वो अभ्यास भी करें और इसको वो एस्टाब्लिश भी करें, इसको स्थापित भी करें, पटी स्थापित भी करें। फिर कहते हैं चौथे में कि उनको अरैया होके विहार करना चाहिए। जंगलों में, एकांतवास में, अरैया जो बोलते हैं इसको जंगल को बोलते हैं। जो आपने एक जगह देखी होगी औरैया, औरैया एक जिला है उत्तर प्रदेश के अंदर। वो औरैया जो है पाली का शब्द है और अरई बोलते हैं पाली में, क्योंकि पाली भाषा कहीं गई नहीं है, अरई से औरैया बना हुआ है। तो औरैया में या अरैया में या अरई में जंगल में जाके उनको स्थान लेना चाहिए और वहाँ जाके उनको एकांतवास करके अभ्यास करना चाहिए, अपने आप को प्रतिस्थापित करना चाहिए, प्रतिस्थापित करना चाहिए, एस्टैब्लिश करना चाहिए, सीखना चाहिए। फिर वो कहते हैं कि उनको सम्मा दिट्ठी और सम्मा दर्शन के साथ एकांतवास में जाकर अभ्यास करना चाहिए और अपने आप को प्रतिस्थापित करना चाहिए। ये सम्मा दिट्ठी और सम्मा दर्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने इसका TEAM22 पर वीडियो बनाया हुआ है, आप YouTube channel TEAM22 को देख लें। Please watch on Team 22 YouTube channel for Samma Dittha, Samma Ditthi, right view और सम्मा दर्शन यानी राइट विजन, इसको आप देख सकते हैं। तो यहाँ सम्मा दिट्ठी का मतलब है कि जो हम देख रहे हैं उसको देखें कि ये कितना पाप से युक्त है और कितना ये पाप से मुक्त है, यानी कि इसमें कितना पाप है कितना पाप नहीं है, जो हम सामने कार्य कर रहे हैं, सामने देख रहे हैं। और सम्मा दर्शन का मतलब है कि हमको देखते रहना चाहिए कि जो ये हमारे अंदर आ रहा है वो पाप कम है या वो पुण्य कम है। ऐसा करके पांच बातें वो नए जो सामने रहे उनको बताते हैं। कहने को ये पांच बातें हैं, मगर ये पूरा का पूरा बुद्ध का दर्शन है जो एक भिक्खु के लिए, एक सामनेर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सम्मा दिट्ठी, सम्मा दर्शन और सुरक्षित मन, सुरक्षित चित्त, या सती रखा या सती की रक्षा करना, या संयत इद्दी, या छोटे छोटे दोष से भय खाना, या पातिमोक्ष के नियम का पालन करना, और सबसे बड़ा सीलवान होना। दरअसल ये पूरा का पूरा दर्शन है, क्योंकि भगवान बुद्ध की एक भी लाइन अगर है तो उसमें उनका पूरा दर्शन आता है। ये खास बात है उनके दर्शन की, क्योंकि हर बार, बार बार, सैकड़ों बार, हजार बार वो यही कहते हैं कि आपको अपने मन को पूरी तरह से निर्मल करना है, पाप से मुक्त करना है, पुण्य से भरना है और पुराने पापों को निकाल कर फेंकना है। इससे ही आपकी मुक्ति है। दुनिया में इसके अलावा मुक्ति का, साल्वेशन का या निब्बान का या आपको खुश रहने का कोई भी और तरीका है ही नहीं दुनिया में है। यही सनातनो है, यही सनातन धर्म है जो भगवान बुद्ध ने बताया और बार बार बताया। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddham saranam gacchami.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammam saranam gacchami.
Sangham saranam gacchami.
Sangham saranam gacchami.
Dutiyampi Buddham saranam gacchami.
Dutiyampi Buddham saranam gacchami.
Dutiyampi Dhammam saranam gacchami.
Dutiyampi Dhammam saranam gacchami.
Dutiyampi Sangham saranam gacchami.
Dutiyampi Sangham saranam gacchami.
Tatiyampi Buddham saranam gacchami.
Tatiyampi Buddham saranam gacchami.
Tatiyampi Dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi Dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Sadhu sadhu sadhu.